डिलीवरी के बाद कुछ चैलेंजेस होते हैं, जैसे कि यूट्रस इशू होता है, यूट्रस कब हील होगा ये चिंता रहती है। ब्रेस्ट फीड कराना है, ब्रेस्ट मिल्क कम आ रहा है, नहीं आ रहा है, ब्रेस्ट फीड में क्वालिटी होना चाहिए ब्रेस्ट मिल्क ताकि बच्चे की सेहत बने, बच्चे का वेट गेन भी हो। इसके अलावा आप भी स्ट्रेस से, डिप्रेशन से बाहर आए, रिकवर हो सके, खून की कमी या फिर हड्डियों में कमजोरी ना आए, रिकवरी के लिए प्रोटीन भी बहुत अच्छे से चाहिए। ऐसे कई कुछ पाँच सात इश्यूज होते हैं जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं ध्यान देना। लेकिन सबसे पहले नंबर पर डाइट है, तो ऐसी क्या चीज़ें आपको डिलीवरी के बाद खानी है ये हम आज के वीडियो में समझने वाले हैं। आज के ट्यूसडे स्पेशल एपिसोड में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आशा करती हूँ आपने चैनल ज़रूर सब्सक्राइब किया है और आप हमारे शॉर्ट्स वीडियो को भी इंजॉय कर रहे हैं। आपकी राय, आपकी सलाह आप हमें कमेंट में ज़रूर लिखें। आइए जानते हैं कि क्या स्पेशल फूड हैं जो आपकी बहुत मदद करने वाले हैं। वो फूड स्पेशल हैं लेकिन बहुत कॉमन है, केवल उसके महत्व को समझकर आप उसको यूज़ करने का तरीका बदल देंगी, ये मेरा विश्वास है। तो चलिए आज के वीडियो को समझते हैं। सबसे पहली चीज़ है वाटर। वाटर में बहुत सारा पोटेंशियल है। ये बॉडी को आपके डिटॉक्स करेगा, ब्रेस्ट मिल्क की क्वालिटी बढ़ाएगा। अगर आप डिहाइड्रेटेड रहती हैं तो आप तनावग्रस्त हो जाएंगी, आप थकी थकी रहेंगी, इसीलिए पानी कम नहीं पीना। इवन बरसात या सर्दी का मौसम है और आपकी डिलीवरी हुई है, आप उस फेज से गुजर रही हैं, तो पानी की मात्रा पे ध्यान रखें। पानी की क्वालिटी बढ़ानी है, जैसे कि खून की कमी है, कॉन्स्टिपेशन रह रहा है, तो ऐसे में पानी से कैसे ताकत लें। तो आप थोड़ा अजवाइन बॉईल करके दो या तीन लीटर पानी अगर आप कंज्यूम कर रहे हैं एक दिन में, तो उसमें अजवाइन या थोड़ा जीरा दोनों साथ में भी ऐड कर सकते हैं, बॉईल करके रख लीजिए, उसी पानी को आप यूज़ कीजिए। ऐसा नहीं आप सादा पानी यूज़ नहीं कर सकते। आपको जब बोरियत हो तब आप थोड़ा सा सादा पानी पी लें, लेकिन कोशिश करें वो ठंडा ना हो, नॉर्मल टेम्परेचर हो या हल्का गुनगुना आप पी सकते हैं तो उसको पिए। तो पानी पीने का ये तरीका, हाइड्रेटेड रहना सबसे बड़ी ज़रूरत है इस समय आपकी, ताकि आप अच्छा फील करें। दूसरी चीज़, प्रोटीन और कैल्शियम बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रोटीन की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। प्रोटीन मसल बिल्डिंग फूड होते हैं और रिकवरी में हेल्प करते हैं। तो ऐसे में डेयरी प्रोडक्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। दो बार आपको मिल्क लेना है। एक बार आप नाश्ते में, दलिए में, ओटमील में, जिस भी तरीके से स्मूदी में लेना चाहते हैं ले लें। एक सर्विंग और आप मिल्क की ले सकते हैं, डेट्स के साथ में ले सकते हैं, अलग-अलग तरीके से ले सकते हैं, लड्डू के साथ ले सकते हैं जो डिलीवरी के बाद दिए जाते हैं। इसके अलावा कर्ड भी आपकी डाइट में शामिल होना चाहिए, जिससे कि आपका पेट हेल्दी रहे। तीसरी जो अमेजिंग चीज़ मैं बताने वाली हूँ कि कमज़ोरी को दूर करने के लिए आपको खाना है, दूध के साथ लेना है, चाहे आप एक कप दूध लीजिए और दो चम्मच जीरे का हलवा, जिसको कि जीरे को भिगोकर ग्राइंड करके घी में रोस्ट करके और जैगरी, ऑर्गेनिक जैगरी गुड़ के साथ उसको प्रिपेयर किया जाता है। ये आपकी कमज़ोरी दूर करेगा, फाइबर देगा, आयरन कैल्शियम ऐड ऑन करेगा। तो जीरे का हलवा दो चम्मच डेली मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट से पहले, ब्रेकफास्ट के बाद एक कप दूध के साथ आप ले सकते हैं। सिंघाड़े का आटा, सिंघाड़े का आटा बहुत सारा न्यूट्रिशन तो देता ही देता है, साथ ही यूट्रस के लिए बहुत ही अमेजिंग है। तो सिंघाड़े के आटे का आप सूप बना सकते हैं, रोटी बना सकते हैं, हलवा बना कर ले सकते हैं, या फिर इसके अलावा आपके यहाँ कोई अलग रेसिपी होती हो तो आप सिंघाड़े के आटे का उसमें ज़रूर इस्तेमाल करें। इवन गेहूं की रोटी भी अगर बनाते हैं तो थोड़ा सिंघाड़े का आटा उसमें ऐड कर सकते हैं ताकि थोड़ी मात्रा आपको मिलती रहे। दो बीज हैं जैसे कि तिल और मेथी, ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है, तो इन दोनों को आप अपने खाने में ऐड करें। तिल को सैंडविच में और अलग-अलग फूड में आप ऐड कर सकते हैं, लड्डू में ऐड कर सकते हैं, मेथी को भी लड्डू में ऐड किया जा सकता है, या फिर जब आप सब्जी बनाते हैं, तड़का लगाते हैं तो उस तड़के में थोड़ी सी मेथी, आधा चम्मच मेथी ज़रूर डालें ताकि उसका लाभ आपको मिलता जाए जब भी आप अपना मील लें। अगली महत्वपूर्ण चीज़ है घी। इस समय घी इम्पॉर्टेंट है, तो घी को खाना कैसे है? क्या हर खाना घी में बनाना है? जी नहीं। जब भी आप मील ले रहे हैं, सपोज आपने दाल एंड चपाती खाने में ली है, तो आपकी दाल में एक चम्मच घर का शुद्ध घी ऐड कर लीजिए just before having the meal. इसके अलावा खिचड़ी है तो खाना खाने से पहले उसके अंदर खिचड़ी में एक चम्मच घी को डायरेक्टली ऐड कर दीजिए और तब उसको खाइए। तो इस तरह एक चम्मच घी आप अपने हर मील में, नाश्ते में, दोपहर के खाने में, रात के खाने में ज़रूर ऐड कर दीजिए। हल्दी का दूध, अगर आपके जॉइंट्स में बहुत ज़्यादा पेन रहता है या फिर आप बहुत ज़्यादा लो फील कर रही हैं, एनर्जेटिक नहीं है, तो हल्दी का दूध लीजिए। हल्दी का दूध जब भी आप बनाएं, एक चुटकी काली मिर्च उसमें ज़रूर डालें ताकि हल्दी का लाभ आपको मिल सके। खजूर का गुड़, आप जो भी चीज़ें बनाते हैं मीठा जिसमें आपको यूज़ करना है, शक्कर या गुड़, तो शक्कर की बजाय आप गुड़ का ही इस्तेमाल करें। वाइट शुगर आपको यूज़ नहीं करनी है क्योंकि इसमें आयरन नहीं है। कैलोरी सेम है गुड़ में भी, लेकिन आयरन मिलने से आपके लिए पोषक बन जाता है। तो आप गुड़ का इस्तेमाल करना, कोशिश करें कि खजूर का गुड़ इस्तेमाल करें। यहाँ डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है जिससे कि आप उसको परचेस कर सकते हैं। नट्स का कोई जवाब नहीं, प्रोटीन का बहुत अच्छा सोर्स है और आपके मानसिक स्वास्थ्य को अच्छा रखेंगे। तो काजू किशमिश मिक्स करके अपने साथ रखें, क्योंकि आप जब ब्रेस्ट फीड कराएंगे तो अब आपको काफ़ी भूख लगेगी, तो हल्का फुल्का कुछ खाने का मन करता है, तो जंक की बजाय आपको नट्स रखने हैं, सीड्स रखने हैं पास में और उनको खाना है। अगर घर में उनका लड्डू बना है तो फिर बहुत ही बढ़िया बात है, अदरवाइज कुछ नट्स का कॉम्बिनेशन अपने पास में रख लें और हल्के फुल्की भूख लगने पर उनको खाते रहें। तो ये चीज़ें आपकी रिकवरी में आपको बहुत मदद करेंगी डिलीवरी के बाद। आशा करती हूँ आप अपना पूरा ख्याल रखेंगी। Stay tuned and stay healthy. Bye bye.